कहते हैं कि लालबादूर सास्त्री जी खादी के पुराने या कटे-फटे वस्त्रों को भी इसलिए सहाज कर रखते थे क्योंकि उसमें किसी का परिश्रम छुपा होता है। वे कहते थे ये सब खादी के कपड़े बड़ी महनत से बनाए हैं इसका एक-एक सूत काम आना चाहिए। देश से लगा और देश्वास्यों के प्रेम की यह बावना छोटे से कद काठी वाले उस महा मानव के रगरग में रची बसी थी। दो दिन बाद पुझ बापु के साथ ही हम सास्त्री जी की विजेंती मनाएंगे। सास्त्री जी का नाम आते ही हम भारत वाश्यों के मन में एक असीम स्रद्धा का भाव उमर परता है। उनका सौम्य व्यक्तित्व हर देश्वासी को सदा ही गर्व से भर देता है। लाल बादूर सास्त्री जी की विशेस्ता थी कि बाहर से वे अत्यधिक विनम्र दिखते थे। परन्तु भीतर से चट्टान की तरह द्रड़ निष्चे ही थे। जय जवान जय किसान का उनका नारा उनके इसी विराट व्यक्तित्व की पहचान है। राष्ट के प्रती उनकी निस्वार्त तपस्या का ही प्रतिवल था कि लगबग डेड़ वर्ष के संक्षिप्त कारकार में वे देश के जमानों और किसानों को सभलता के शिखर पर पहुंचने का मंत्र दे गए।